हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह को GSMP clinic and news channel के अंतर्गत फाइलेरिया, फाइलेरियासिस, बुचेरिया बैंक्रॉफ्टी यानी पैर आपका धीरे धीरे मोटा होते होते इतना बढ़ जाए कि आपका पैर जो है हाथी के समान दिखाई देने लगे। इस बीमारी का नाम है बुचेरिया बैंक्रॉफ्टी। हम वीडियो इसलिए लाए हैं कि ज़्यादातर फाइलेरिया के मरीज हैं इधर उधर भटकते रहते हैं, उनको सही समय पर सही जानकारी उपलब्ध कराना हमारा उद्देश्य है, ताकि कोई ऐसा गलती नहीं कर पाएंगे कि उनका बीमारी जीवन भर के लिए ठीक न हो और उसके चलते उनकी जान भी गंवानी पड़ी। कई फाइलेरिया का मरीज हमने देखा कि फाइलेरिया जब मोटा पैर हो जाता है हाथी के समान तो ऑपरेशन कराने की अनुमति दे देते हैं और उनके पास कोई विकल्प भी नहीं रहता, वह बीमारी से ठीक नहीं हो पाते हैं और उल्टे उनकी जान चली जाती है। प्राण यानी जीवन का बहुत बड़ा कीमत होता है, तब तो लोग लाखों रुपया लगाकर अपने जीवन को बचाने की कोशिश करते हैं। जीवन बार बार तो मिलता नहीं है, जो भी है स्वस्थ होने का खुशी अंदर से जो होता है उसकी बात ही अलग होता है। जब शरीर में कोई भी पीड़ादायक बीमारी वो भी अस्थायी रूप से रहने लगे और जल्दी वो जाने का नाम न ले और ज़िंदगी का हिस्सा बन जाए, ऐसे मरीजों के लिए यह बीमारी बाद में प्राण निकलने से भी एक कष्टकारी हो जाता है। न तो आपको जीने देता है न मरने देता है। हम खुशी से खुशी से आपको कोई भी डॉक्टर के पास में नहीं जाता है, जब तकलीफ होता है तभी जाता है, लेकिन इसके पहले जब तकलीफ हो तो आपको जानकारी देना हम लोगों का फर्ज है। जानकारी हम लोग इसलिए अच्छा से उपलब्ध कराते हैं ताकि कोई फाइलेरिया का मरीज ये नहीं कहे कि आपको किसी ने, यूट्यूबर ने, किसी डॉक्टर ने आपको जानकारी नहीं दिया था। फाइलेरिया जो है सबसे बड़ा उसका पहचान है और उसमें फाइलेरिया जब मोटा पैर हो जाता है तो कई लोग तो निर्णय ही नहीं कर पाते हैं कि उनको कौन सा बीमारी है। हम आपका सटीक लक्षण बताएंगे और आप एकदम फाइलेरिया रोग का मास्टर होकर निकलेंगे, कोई भी आपको झुठला नहीं पाएगा। फाइलेरिया है तो है।
तो फाइलेरिया में यदि आप हेट्राजन, बेनोसाइड फोर्ट, एल्बेंडाजोल, फ्लोरोसिड का इंजेक्शन, इन दवाओं के सहयोग से केवल और केवल आप क्या कर सकते हैं, केवल इस इन सभी दवाओं से कंट्रोल तो रहेगा, लेकिन जड़ से कभी समाप्त नहीं होगा। यदि फाइलेरिया आपको हो गया है, पैर दिन में धीरे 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 मोटा होते होते रात तक मोटा होता है और रात में नहीं फैलेगा। फिर सुबह से जब चलना शुरू करेंगे तो धीरे धीरे फैलना, जो पैर मोटा है ये धीरे धीरे मोटा होते चला जाता है। इसकी एक पहचान है। दूसरा पहचान है कि पैर में आपको दर्द रहने लगेगा। फाइलेरिया का अटैक कहाँ कहाँ होता है? पैर पर होगा, एक पैर या दोनों पैर पर हो सकता है। हाइड्रोसील, पुरुष का जो स्क्रोटम है ये आपको बढ़ा देगा, बड़ा साइज में हो जाएगा आपको। इसे भी यौन क्षमता प्रभावित होने लगता है, यानी सेक्स पावर में आपको कमी आने लगेगा। पेनिस सिकुड़ने लगा, सिकुड़ जाएगा फाइलेरिया यदि हाइड्रोसील में आ जाएगा। फाइलेरिया का मरीज जांच कराने के लिए जाते हैं, कई लोगों का पॉजिटिव आ सकता है, नहीं भी आ सकता है। अमावस्या के दिन आप जाइएगा जांच कराने, तरह तरह का है, लेकिन रियल मायने में फाइलेरिया का सटीक जांच आज तक कोई नहीं निकल पाया है। इसके लक्षण के आधार पर ही आपका देखा जाता है कि फाइलेरिया है कि नहीं है। तो शुरू में सुबह में आपका जो पैर होता है धीरे धीरे फूलते जाएगा रात तक, यानी शाम तक, पूरा रात में नहीं फैलेगा, शाम तक आपको जाएगा, रात में कम हो जाता है, सुबह तक कम हो जाएगा, फिर सुबह से धीरे धीरे फूलना शुरू हो जाता है। और ये हाथ पर अटैक कर देता है, हाथ आपका पैर हाइड्रोसील हाथ आपका फूल जाएगा। कई डॉक्टर जब हाथ पर अटैक करता है तो उसको हार्ट का बीमारी समझ करके हार्ट का इलाज करने लगते हैं और बाद में चलता है कि हार्ट का बीमारी नहीं है, फाइलेरिया का बीमारी है। लक्षण को जानिए, नहीं तो आपका फाइलेरिया है, नहीं तो फाइलेरिया है, आपका हार्ट का इलाज चलने लगेगा। इलाज इधर से उधर दिशा में चला गया तो आप काफ़ी मुश्किल में पड़ जाएंगे। कई कई रोगी कहीं कहीं जा कर के तेल उठा लाते हैं। तेल जैसा कि ये भी तेल है फिलारिन ऑयल, बहुत प्रसिद्ध तेल है, लेकिन इससे क्या होगा, आराम मिलेगा, आराम मिलेगा, लेकिन जड़ से कभी समाप्त नहीं होगा।
इस तरह के तेल के फेरे में न पड़े, इससे आराम रह सकता है। जब जाएगा तो आपके होम्योपैथिक इलाज से ही ये जाएगा। कई लोग बहुत जगह का होम्योपैथिक दवा खा लेते हैं, बोलते हैं कि ठीक नहीं होता है। सबसे बड़ी चीज़ है कि हर रोग का अनुभव होनी चाहिए। हम फाइलेरिया को ठीक होने का दावा क्यों करते हैं? हम वही चैनल पर बीमारी लेकर आता है, आते हैं जिसका 100 परसेंट उपचार है। क्या है? जिसका 100 परसेंट उपचार है। यानी फाइलेरिया में इसका आप पूछेंगे कि आप प्रमाण क्या है, आप किसी भी डॉक्टर से प्रमाण ले सकते हैं। प्रूफ के साथ आपको ये बताया जाएगा कि फाइलेरिया पुराना से पुराना क्यों ना हो, 100 परसेंट ठीक हो जाता है। समय लगेगा, समय लगता है पुराने बीमारी को ठीक करने में। दो साल से जो भी ज़्यादा बीमारी हो जाता है उसमें समय लेगा। दो साल से ज़्यादा बीमारी को क्रोनिक डिजीज कहा जाता है। अब आइए विषय पर, इसके लक्षण पर। इसमें फाइलेरिया में जब आगे बढ़ेगा, अगर लेडीज है, स्त्री है, तो उनके ब्रेस्ट में, ब्रेस्ट में यानी छाती में गिल्टी देखने में आता है। ये फाइलेरिया की वजह से हो सकता है। और आँख का लाल होना, आँख का लाल होना भी फाइलेरिया के बीमारी में देखा जाता है। आँख लाल हो जाएगा फाइलेरिया में और दूध के तरह पेशाब होगा, दूध के तरह पेशाब होगा। ये भी फाइलेरिया का लक्षण है। जब फाइलेरिया का अटैक होगा तो आपको भूत खिलाने लगेंगे, यानी जार बुखार आपको ज़्यादा आएगा, जार बुखार आपको आने लगेगा। शरीर में दर्द भी रह सकता है, उल्टी भी रह सकता है, पैर में या पूरे बदन में दर्द आ जाएगा और लाली लाल लाल पूरे शरीर में दाने आ जाएंगे। हमने फाइलेरिया के बीमारी में इतना लक्षण हम देखे हैं। पुराना जब पैर फूलते जाएगा तो क्या होगा, घाव बना लेगा और घाव से पानी हमेशा निकलेगा और घाव जल्दी ठीक होने का नाम नहीं लेता है। कितने का तो पैर काटनी पड़ी, अंत में उनकी डेथ हो गई। फाइलेरिया एक खतरनाक और गंभीर बीमारी है। अंग्रेजी दवा हेट्राजन, बेनोसाइड फोर्ट, एल्बेंडाजोल, फ्लोरोसिड का इंजेक्शन से केवल और केवल आपको कुछ दिनों के लिए आराम मिलेगा, ठीक इससे कभी नहीं होगा। ठीक करने के लिए लक्षण के अनुसार आपकी दवाई चलेगी, तब जाकर ठीक होगा।
हाइड्रोकोटाइल 200 चार बूंद सुबह शाम कुछ दिनों तक लेने से बीमारी थोड़ा कंट्रोल तो रहता है, लेकिन जड़ से ठीक करने के लिए इसमें खास किस्म का दवा चलता है। अपना यह बीमारी का उपचार हमारा क्लिनिक जो है छपरा बिहार से हम संबंध रखते हैं। यदि छपरा और बिहार में आपका घर है तो आप ऑफलाइन यानी डायरेक्ट क्लिनिक पर आकर भी दिखा सकते हैं। ऐसे ऑनलाइन इस बीमारी का उपचार संभव रहता है। आपको क्लिनिक पर बार बार आने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि फ़ोटो से, फ़ोटो भेजने से फाइलेरिया आपका कितना है, क्या दिक्कत है, घाव है कि नहीं है, बुखार आता है कि नहीं आता है, सारा सिम्टम हम फ़ोन से पूछ लेते हैं और कितना आपका पैर मोटा है, इसमें कितना दवा चलेगा, ये हमें आसानी से हम समझ जाते हैं। इसलिए फाइलेरिया के मरीज हैं, धैर्यपूर्वक दवा लेंगे तभी जाकर ठीक होगा। घबराए नहीं, अस्थायी रूप से जड़ से ठीक करने के लिए इसमें समय लगता ही है। तो फाइलेरिया के मरीज जो हैं, हाइड्रोसिल से पानी पानी भी थोड़ा थोड़ा उन्हें आने लगता है, तो ज़्यादा इसमें सिम्टम नहीं आता है, इतना ही है। और ये एक ख़ास प्रकार के मच्छर के काटने से बीमारी होता है। इस बीमारी में मच्छरदानी का यानी मस्किटो नेट का प्रयोग करनी चाहिए और खाने में खाने में दही और केले से आपको बचनी चाहिए। इस बीमारी के मरीज को आपको दही कितना ही प्यारा हो, केला आपके लिए कितना भी प्यारा हो, कितने भी उसको इंटरेस्ट से आप खाते हो, लेकिन इस बीमारी में आपको छोड़ना ही पड़ेगा। तो इस बीमारी में अब लोग कहते हैं कि कई बीमारियों में पैर फूल जाएगा सर, कैसे मालूम चलेगा कि आपको फाइलेरिया ही है? तो सबसे पहले चीज़ है कि फाइलेरिया का कोई जांच नहीं होता है, होम्योपैथिक दवा लक्षण के अनुसार चलेगा। पैर आपका किसी भी कारण से पैर फूलेगा, उसकी दवा चलेगी, ठीक होगा, चाहे फाइलेरिया के हो या अन्य बीमारी के कारण। ऐसे मैं बता दूं कि पैर फाइलेरिया में तो क्या सिम्टम देता है, और जो किडनी की वजह से जो पैर फूलेगा हमेशा आपको एक जैसा फूला रहता है।
और किडनी की वजह से पूरे शरीर और चेहरे में भी सूजन आएगा, भूख की कमी होगा, उल्टी जैसा उनको मन रहता है। और हार्ट के बीमारी में भी आपको ये सब पैर फूल सकता है, लेकिन उसका भी खास लक्षण है। दूसरा जगह पर आपको कोई दिक्कत नहीं आता है, जो फाइलेरिया की वजह से है। फैले जो हार्ट का जो दिक्कत है साफ साफ समझ में आएगा, पूरे शरीर में उनका सूजन आ सकता है। तो हार्ट के मरीज या लीवर के कारण भी चेहरे आपको सूजन आ सकता है, तो पूरा चेहरा शरीर सूजने लगता है। फाइलेरिया में सारा जगह पर आपका शरीर ठीक रहेगा, त्वचा ठीक रहेगा, केवल पैर, हाथ, हाइड्रोसिल, छाती और आँख में लाली, जार बुखार, सिहरी और दूध की तरफ पेशाब होना, इतना ही देखा गया है। फाइलेरिया कहीं पर भी दिखाते हैं, हर डॉक्टर को आपको प्रमाण लेनी चाहिए। आज तो डिजिटल ज़माना है, प्रूफ आपको मिल ही जाएगा कि बीमारी आपका ठीक किसी का हुआ है कि नहीं हुआ है। हम जो भी बीमारी देखते हैं, हमने हम हमने छियासठ साल पुराना फाइलेरिया के मरीज हमने ठीक किया है और लाइव किया, और ठीक होने के चार साल बाद लाइव किया गया। यानी बीमारी जो ठीक होता है अस्थायी रूप से जड़ से ठीक हो जाता है। चाचा का ठीक किया, भतीजा का ठीक किया, दस साल पहले जो बीमारी ठीक कर चुके हैं वो क्लिनिक पर आए, उनका भी हमने लाइव किया। तो हम क्यों दावा करते हैं कि फाइलेरिया जो असाध्य बीमारी है हमारे चिकित्सा द्वारा ठीक हो जाता है, इसलिए कि हम डिजिटल रूप से लाइव करते हैं। आप सभी को मालूम है कि लाइव में कोई झूठ नहीं बोल सकता है, डायरेक्ट मरीज को लाया जाता है। तो यदि आपको फेथ है, विश्वास है कि फाइलेरिया 100 परसेंट ठीक हो जाता है, यदि आप सेवा का मौका देना चाहते हैं तो मेरा व्हाट्सएप नंबर है nine eight zero one seven five seven five three three, यानी नौ सौ अस्सी सत्रह सौ सत्तावन पाँच सौ तैंतीस पर आप राय ले सकते हैं। पूरे दुनिया में किसको किसको विश्वास हो गया है कि फाइलेरिया 100 परसेंट ठीक हो जाता है। फाइलेरिया पर हमने रिसर्च किया है, फाइलेरिया जरूर ठीक होगा। आप असंभव सा फाइलेरिया, इतना मोटा पैर, हाथी का पैर भी फेल हो जाता है। वैसे फाइलेरिया को देखने के बाद में काफ़ी डर लगता है, वैसे फाइलेरिया के मरीज भी ठीक हुए हैं।